Hello and welcome back to Sarvagya Edutech. तो बच्चों, लास्ट टाइम हमने कवर किया था indian geography के फॉर्म्स ऑफ कंडेंसेशन के बारे में। तो आज उसी लेक्चर को कंटिन्यू करते हुए और उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ हमें पढ़नी होती है दैट इज़ TEMPERATURE INVERSION। तो आज समझेंगे TEMPERATURE INVERSION क्या होता है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, क्या-क्या नुकसान है, किस तरीके से ये हमारे क्लाइमेट को अफेक्ट करता है और TEMPERATURE INVERSION कितने तरीके का होता है। तो चलिए सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। जो लोग इस वीडियो में पहली बार जुड़े हैं, मेरा नाम अभिषेक पाल है और मैंने upsc civil service prelims 2021 clear किया था और upsc CDS and AFCAT various time clear किया है। तो चलते हैं आज के हमारे टॉपिक के बारे में। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्या, vertical distribution of temperature. देखो, जब आप TEMPERATURE INVERSION को पढ़ना स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले आपको Temperature का डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ना होगा। इससे पिछले हमने जितने भी लेक्चर पढ़े हैं उनमें हमने ज़्यादातर इसके हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में ऑलरेडी पढ़ लिया है। हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में हमने कैसे पढ़ा, जब हमने बात करी थी किसकी, लैंड एंड सी ब्रीज के बारे में पढ़ा था। और हमने कब पढ़ा था हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, जब हम बात कर रहे थे डाइयूर्नल रेंज ऑफ Temperature, तो इस समय भी हमने पढ़ा था। तो ये कुछ चीज़ें हैं जहाँ पर हम ऑलरेडी अपना, अ, Temperature के डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ चुके थे, पर आज बात करेंगे हम किसके, vertical distribution के बारे में। तो देखो, जैसे ही आप लेयर्स के ऊपर नीचे जाते हो, यानी कि जो एटमॉस्फेयर में लेयर्स प्रेजेंट है उनमें आप ट्रैवल करते हो, तो डिफरेंट लेयर पे आपको डिफरेंट Temperature देखने को मिलेंगे। अब ये क्यों हो रहा है वो हम ऑलरेडी अपने पिछले लेक्चरों में पढ़ चुके हैं। अगर आपको वो नहीं पता तो आप हमारी प्रीवियस वीडियोस में जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर देख लेते हैं, जो Temperature वेरी होता है डिफरेंट लेवल पे डिफरेंट Temperature होता है। ये सब मेनली किसके द्वारा हो पा रहा है, ये मेनली हो पा रहा है आपका लैप्स रेट की वजह से। तो ये आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो हमारा क्या है, लैप्स रेट। क्लियर। अब लैप्स रेट में आपको ऑलरेडी बता चुका था कि 1 डिग्री सेल्सियस आपका कितने में, 165 मीटर। क्लियर। और 6.5 डिग्री सेल्सियस 1 किलोमीटर में अगर आपका डिक्रीज हो रहा है तो इसे बोलते हैं हम लैप्स रेट। और यही हमने बात करी थी कौन सी वाली, wet adiabatic lapse rate, and साथ साथ हमने ड्राई एडियाबैटिक लैप्स रेट की भी बात करी थी। इसमें नेक्स्ट हमें जो पढ़ना है कि जो लैप्स रेट रहता है वो सभी लेयर्स में यूनिफॉर्म रहता है, यानी कि जब तक आप ट्रोपोस्फेयर के अंदर हो तब तक आपका लैप्स रेट यही रहेगा। इसमें बस जो थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है वो उसकी वजह से आ जाता है ह्यूमिडिटी। क्लियर। अदरवाइज ज़्यादातर आपका ये 6.5 ही चलता रहता है। इसमें हम ऑलरेडी बात पहले भी कर चुके हैं कि वेट वाले में कैसा होता है और ड्राई वाले में कैसा होता है। ज़रा याद करो वेट वाले में कितना था, सोचो ज़रा।
देखो ड्राई वाले में तो कितना था आपका 8 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, और वेट वाले में कितना था 4.2 डिग्री सेल्सियस के लगभग। तो इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट इसमें हमें ध्यान रखना है क्या कि जैसे ही आप ट्रोपोपॉज पे पहुंचते हो आपका जो लैप्स रेट होता है वो कितना हो जाता है, ज़ीरो, यानी कि उसके आगे आपका कोई भी Temperature में चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो इतना आपको अच्छे से याद रखना है कि जैसे ही आप ट्रोपोपॉज को हिट करते हो आपका जो Temperature चेंज है वो होना बंद हो जाता है, और जैसे ही आप ट्रोपोपॉज के ऊपर जाना स्टार्ट करते हो तो आपका लैप्स रेट क्या हो जाता है, नेगेटिव। अब नेगेटिव होने का मतलब अब ऊपर जाते हुए, यानी कि नेगेटिव होने का मतलब विद हाइट आपका Temperature अब डिक्रीज नहीं होगा, there is increase in temperature. Clear. तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जैसे जैसे आपकी हाइट बढ़ेगी आपका Temperature क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा, ना कि डिक्रीज। अब देख लेते हैं कि किस तरीके से डिफरेंट लेयर में हमारा Temperature होता है। तो ट्रोपोपॉज तक आपका Temperature डिक्रीज करेगा, फिर ट्रोपोपॉज के जैसे आप बाद में जाओगे तो थोड़े टाइम तक तो Temperature क्या करेगा आपका डिक्रीज करेगा, ये आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे थोड़े टाइम तक डिक्रीज करेगा, लेकिन उसके बाद आपका ये बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। और ये कहाँ तक जाएगा आपका स्ट्रेटोपॉज तक, स्ट्रेटोपॉज के पास फिर ये डिक्रीज होगा, क्लियर। और ये जो पॉइंट होगा यहाँ पे जिसे हम बोलते हैं क्या मीजोपॉज, इसे ऑलरेडी हम बता चुके हैं, ये क्या होता है, कूलेस्ट पॉइंट या कोल्डेस्ट पॉइंट ऑन अर्थ होता है आपका मीजोपॉज। और थर्म, अ, मीजोपॉज के बाद आपका फिर से Temperature इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये आप एक रिलेशन बिल्ड कर सकते हैं बिटवीन डिफरेंट लेयर्स। नेक्स्ट इसमें जब हम बात करेंगे दैट इज Temperature अनोमली। अब देखो अनोमली जहाँ भी आप समझो, जहाँ भी आप पढ़ोगे अनोमली के बारे में, अनोमली का मतलब होता है डिफरेंस, क्लियर। दो चीज़ों के बीच में डिफरेंस आ जाना, इसे बोला जाता है हमारा अनोमली। और जब ये डिफरेंस किस चीज़ का है, Temperature का डिफरेंस आए, तो उसी को हम बोल देंगे क्या, Temperature anomaly. So the difference between the mean temperature of a place and mean temperature of its parallel, ठीक है, यानी कि उस प्लेस में जितना है और जितना वहां पर होना चाहिए था, क्लियर, यानी कि व्हाट ऑट टू बी और व्हाट इट इज, इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है उसी को हम क्या बोल देते हैं, Temperature अनोमली बोल देते हैं। फॉर एग्जांपल मैं समझा देता हूँ, मान के चलते हैं हम 30 डिग्री लैटिट्यूड की अगर बात करें तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर Temperature का नॉर्मल जो दर है वो 18 डिग्री सेल्सियस है। सॉरी यहाँ पे सेल्सियस गलत लिख दिया मैंने, 18 डिग्री सेल्सियस है। बट मान के चलते हैं कोई एक ऐसा पॉइंट होगा इस 30 डिग्री पैरेलल में कि जहाँ पर आपका Temperature क्या हो जाएगा, 11 डिग्री।
ठीक है, या फिर फाइव डिग्री सेल्सियस, या इन कंपैरिजन टू डैट वो बढ़ भी सकता है, एटीन की जगह यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आ गया। तो ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंस हमको देखने को मिल रहा है, इसी को बोल दिया जाता है कि आपका टेम्परेचर अनॉमली। अब देख लेते हैं एक बार और इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं। इसमें जो लार्जेस्ट अनॉमली हम देखने को मिलती है वो हमें कहाँ पर देखने को मिलेंगी? वो हमें हमेशा नदर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिलेंगी। क्यों हमें सबसे ज़्यादा अनॉमली नदर्न हेमिस्फीयर में मिलेंगी, बताओ? ये आपको सोचना है। यहाँ पर जितना आप दिमाग लगाओगे उतना ज़्यादा अच्छे से आप आंसर कर पाओगे। तो सोचो हमें जो टेम्परेचर अनॉमली है वो नदर्न में ही क्यों ज़्यादा मिल रही है? देखो अगर आप लोग दिमाग लगाओ ना थोड़ा सा तो बहुत ईजी इसका आंसर पता है क्या है? क्यों? क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आपका जो लैंड मास है वो बहुत ज़्यादा है, जो कॉन्टिनेंट है वो ज़्यादा है कहाँ पे? नदर्न हेमिस्फीयर में, जिस उस वजह से। और जब हमने देखा था टेम्परेचर वेरिएशन सबसे ज़्यादा कहाँ पे आता है? लैंड के ऊपर आता है। ओशन में तो बहुत धीरे धीरे। स्पेसिफिक हीट याद आ रहा है कॉन्सेप्ट? बताओ, स्पेसिफिक हीट, ठीक है, specific heat of land and specific heat of water. तो लैंड की स्पेसिफिक हीट कम होती है, इस वजह से वहाँ पे टेम्परेचर जल्दी जल्दी बढ़ेगा, ठीक है। तो इतना ध्यान रखना है। तो temperature anomaly led to the formation of temperature inversion at various locations. तो यहाँ पर देख लेते हैं हम। देखो ये जो पैरेलल है, यहाँ पे हम बात करें, इस पैरेलल के बीच में आपको नॉर्मली देखो यहाँ पे हाई टेम्परेचर देखने को मिल रहा होगा, बट इस पॉइंट पे आओ आप, यहाँ पर आपका जो टेम्परेचर है वो कम है in comparison to this point. तो टेम्परेचर इतना होना चाहिए था, बट यहाँ पर टेम्परेचर क्या हो गया, डाउन हो गया। इसी को बोलेंगे हम क्या, टेम्परेचर अनॉमली। अब इसी टेम्परेचर अनॉमली होने की वजह से आपको टेम्परेचर inversion देखने को मिलेगा। क्लियर? अब देखो inversion का सबसे पहले तो मतलब समझ लो। inversion का मतलब होता है घटना या चेंज या फिर अपोजिट। सिंपल समझो, फॉर एग्जाम्पल जो टेम्परेचर आपका बढ़ना चाहिए था, अगर वहाँ पे घटना स्टार्ट हो जाए, या जिस पॉइंट में आपका टेम्परेचर थर्टी डिग्री सेल्सियस होना चाहिए था, अगर वहाँ पर वो टेम्परेचर टेन डिग्री सेल्सियस रह जाए, तो इसी को हम बोलेंगे क्या, अपना टेम्परेचर inversion. तो reversal of normal behaviour of temperature. Clear? तो नॉर्मल टेम्परेचर के बिहेवियर का अगर रिवर्सल हो जाए या उसमें कुछ चेंज आ जाए तो उसी को हम बोलेंगे क्या, टेम्परेचर inversion. अब देखो नॉर्मली होता क्या है, जो सबसे लोवेस्ट पॉइंट होता है, मान के चलो ये अर्थ की सरफेस है, यहाँ पर आपकी क्या होती है, हॉट एयर होती है, ठीक है। और अकॉर्डिंग टू द कन्वेक्शन, याद करो ये जो हॉट एयर होती है ये ऊपर की तरफ को ट्रेवल करना स्टार्ट करती है, इधर से भी इधर को, ठीक है। अब जब ये ऊपर की तरफ को जाएगी तो यहाँ पर क्या होंगी, कोल्ड एयर।
ठीक है, तो ये तो हो गया नॉर्मल टाइम, बट मान के चलो एक ऐसा टाइम आ जाए कि यहाँ पर ये अर्थ की सरफेस है, इस पॉइंट पे हॉट एयर, यहाँ बीच के पॉइंट में आपकी कोल्ड एयर आ जाए और ऊपर वाले उसमें फिर से हॉट एयर आ जाए, तो इस पॉइंट पे क्या होगा, यहाँ पर आप देखने को मिल रहा होगा आपको, this is known as your temperature inversion. तो ये ध्यान रखना है। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये है warm air, cooler air and cold air. But यहाँ देखो नीचे पे कूलर एयर है, बीच में वार्म एयर है और ऊपर कोल्ड एयर है। क्लियर? अब ये हो किस वजह से रहा है वो सब कंडीशन अभी आगे पढ़ेंगे, बट अभी तो आप इसको इतना ही समझना है कि Temperature inversion हो कैसे रहा है। ठीक है, नेक्स्ट इसमें देख लेते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, this plays a important role in cloud formation. देखो क्लाउड फॉर्मेशन में कैसे, यहाँ पर देखो जब आपका वार्म एयर होती है, ये जैसे जैसे ऊपर जाती है यहाँ पर ये क्या बना देती है, क्लाउड्स बना देती है। अब नीचे तो कोल्ड है, यहाँ पर वार्म है, ये वार्म एयर जैसे ही आपके क्या होंगे, सब्सिडाइज करेंगे या फिर एक दूसरे के आसपास एक्यूमुलेट होंगे, तो ये यहाँ पर भी क्या बनाने स्टार्ट कर देंगी, क्लाउड्स। अब ये क्लाउड्स रेन करेंगे या नहीं वो हमारे को बाद में देखना है, बट अभी समझते हुए चलो कि वार्म एयर है तो ये क्लाउड फॉर्मेशन ज़रूर करेगी। यहाँ पर जो क्लाउड फॉर्मेशन हो रही थी it is due to convection. ठीक है, आई होप सबको याद होगा ये कन्वेक्शन की वजह से हो रही थी। क्लियर? और यहाँ पर क्या है, आपकी वार्म एयर क्या हो चुकी है, एक तरीके से यहाँ पे सैंडविच हो चुकी है बिटवीन टू कोल्ड लेयर। ठीक है, तो यहाँ ध्यान रखते हुए चलना है हमें। नेक्स्ट, अब देखो यहाँ पर होगा क्या, अब ये क्या कर देगा, जो एयर है उसका अपवर्ड मूवमेंट को रेस्ट्रिक्ट कर देगा। क्लियर? तो जो कन्वेक्शन होना चाहिए था वो कन्वेक्शन नहीं हो पाएगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब जब वो कन्वेक्शन नहीं हो पाएगा, यानी कि इस तरीके से आपका ऊपर की तरफ एयर नहीं बढ़ पाएगी, तो ये एयर को जैसे ऊपर जाते रहना था, बट ये एयर मान के चलते हैं यहाँ से ऊपर बढ़ी और यहीं पर घूम गई। ठीक है, इस पॉइंट पे यहाँ पर आपका, अगर यहाँ पर आपका हॉट एयर है तो वो इसको ऊपर नहीं जाने देगी, जो कि नॉर्मल कंडीशन में ऐसे ऊपर जानी चाहिए थी। अब अगर उसे नहीं जाने देगी तो वो एयर वापस से घूम जाएगी, और ये जो पॉइंट है इस पॉइंट का क्या होगा, Temperature इंक्रीज होगा। क्लियर? ये Temperature इंक्रीज हो जाएगा किसमें, डे टाइम में। अगर सेम चीज़ मैं नाइट टाइम की बात करूँ, चलो दोबारा से समझ लेते हैं। यहाँ पर देखो डे टाइम में क्या होगा।
यहाँ पर सन है, ठीक है, और इसी को कंपैरेटिवली मून समझ लेना आगे पे। ये अर्थ सरफेस है, ये भी अर्थ सरफेस है। यहाँ पर जैसे ही डायरेक्ट हीट रेज पड़ेंगी, यहाँ से आपका इस तरीके से कन्वेक्शन होना स्टार्ट हो जाएगा। अब नॉर्मली ये कन्वेक्शन पूरा ऊपर जाना चाहिए था, ठीक है, बट बिकॉज यहाँ पर एक क्या है, हॉट लेयर ऑलरेडी आ चुकी है, ठीक है, और इसके नीचे यहाँ पे सबसीडिंगली कोल्ड एयर आएगी तो ये आपका घूम जाएगी यहाँ पे, ठीक है। तो ये तो डे टाइम की बात मैं कर रहा हूँ, यहाँ पर घूम जानी चाहिए और ये यहीं पर घूमती रहनी चाहिए इस तरीके से गोल गोल। अब नाइट टाइम की बात समझो, ये रात है, दिन भर में जो इंसोलेशन इन्होंने अब्जॉर्ब किया है अब वो क्या होगा, ठीक है, समझते हुए चलते हैं। अब देखो यहाँ पर तो आपका हॉट लेयर अटकी हुई है, क्लियर। अब दिन भर का जो इंसोलेशन है उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, टेरिटोरियल रेडिएशन बाहर की तरफ आएगा और ये बाहर की तरफ आएगा, इस तरीके से जाके ये यहाँ घूम जाएगा। हालांकि इस हॉट लेयर के कंपैरिजन में ध्यान रखना, यहाँ के और यहाँ के कंपैरिजन में ये जो एयर होगी ये फिर भी कोल्ड होगी, ठीक है, इसी वजह से इसे बाईपास नहीं करने दे रही। अगर इन दोनों का Temperature सेम होता तो ये ऊपर ना बढ़ जाती, या इससे Temperature ज़्यादा होता तो ये इसको भी पुश कर देती। इस हॉट लेयर के कंपैरिजन में यहाँ पर ये कोल्ड होंगी। अब ये यहीं पे घूमेंगी तो ये यहीं पर Temperature को क्या करेंगी, लोअर करेंगी या Temperature को बढ़ाएंगी। ऊपर यहाँ पर कोल्ड एयर तो रहेगी रहेगी, क्लियर। तो इतना आपको अच्छे से ध्यान रखना है, इसी को बोला जाता है Temperature inversion. अब यहाँ पर देख लेते हैं, because there is less convection connective clouds could not grow enough to form shower. तो ये बारिश नहीं करेंगे, यहाँ पे जो क्लाउड्स बनेंगे भी वो बरसने वाले बादल नहीं होंगे, ठीक है, वो सिर्फ गरजेंगे गरजेंगे पर बरसेंगे नहीं। नेक्स्ट इसमें देख लेते हैं, तो इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएंगे आपके Temperature inversion. तो यहाँ पे देखो ये जो क्लाउड्स है ये एक सर्टेन लेयर पे अटके हुए हैं, ये ऊपर नहीं जा रहे हैं। ऊपर क्यों नहीं जा रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर हॉट एयर अटकी हुई है, ऊपर कोल्ड एयर है, ठीक है। अब नीचे भी क्या है, कोल्ड एयर है। पहाड़ी रास्तों में, अ, ट्रैवल किया होगा तो देखा होगा आपने, ठीक है, नीचे पे कोल्ड होती है, फिर एक सर्टेन एरिया पे, फॉर एग्जांपल अगर मैं माउंटेन बना के दिखाऊं आपको इस तरीके से, तो यहाँ पर कोल्ड होगी, इस एरिया में कोल्ड होगी। ये जो सर्टेन एरिया है यहाँ पे, रुक जाओ यार तो मैं अच्छे से, फॉर एग्जांपल ये अगर माउंटेन ही एरिया है तो ये जो डीप वैली है, ठीक है, ये डीप वैली आपका कोल्ड होगी। ये जो सर्टेन एरिया है यहाँ पर आपका हॉट लेयर पाई जाएगी और ये सबसे ऊपर की लेयर होगी, यहाँ पर भी आपका कोल्ड एयर होगी। ठीक है, तो ये हो जाता है किसके लिए, हिली एरिया के लिए। अभी आगे इसके बारे में भी पढ़ेंगे, हिली एरिया में Temperature inversion कैसे होगा, बस उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड आप यहीं पे समझ लो। नेक्स्ट इसमें चलते हैं। देखो अब Temperature inversion होगा तो उसकी वजह से हमारे विजिबिलिटी पे बहुत ज़्यादा फर्क आता है। ठीक है, विजिबिलिटी हमारी बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाती है। अब क्यों हो जाती है, देखो कन्वेक्शन नहीं होगा तो जो एयर है ग्राउंड लेवल पे वो ऊपर की तरफ नहीं जाएगी, सिंपल। और जितना भी आपका ये डस्ट है, स्मोक पार्टिकल है, ये भी तो क्या है, अर्थ की सरफेस पे है। अब जब तक कन्वेक्शन नहीं होगा इस तरीके से तो ये जो डस्ट पार्टिकल है ये भी अर्थ की सरफेस को नहीं छोड़ सकता, और ये अगर यहीं पर घूमता रहेगा, ठीक है, इस तरीके से यहीं पर घूमता रहेगा तो डस्ट पार्टिकल की भी आपके यहीं पर रिवॉल्व करते रहेंगे। क्लियर? तो इस वजह से because air near the base of an inversion tend to cool, fog is frequently present there. ठीक है, तो कुछ चीज़ों की वजह से आपकी विजिबिलिटी घटेगी। पहला that is your dust, smoke and fog. Next इसमें चलते हैं और क्या है, inversion also affect diurnal variation in temperature. ठीक है, तो जो डायूर्नल वेरिएशन होगा वो कम हो जाएगा। अब देखो कैसे, जितना ज़्यादा हीट अप होगी लैंड उतना ज़्यादा आपका डायूर्नल Temperature होता है, ये हम पढ़ चुके हैं। क्लियर? अब यहाँ पर देखो Temperature inversion होने की वजह से एक सर्टेन सेक्शन आपका हीट अप हो ही नहीं पा रहा है। अब जब वो हीट अप नहीं हो पाएगा, ठीक है, पूरा अच्छे से समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये लैंड है, अब ये दिन के समय इंसोलेशन तो आ गया बट ये यहीं पर ट्रैप होके रह गया। क्लियर? ये बाहर नहीं जा पा रहा है। तो अगर दिन के समय 40 डिग्री सेल्सियस था तो रात के समय भी, क्योंकि Temperature बाहर नहीं जा पा रहा है, तो रात के समय क्या हो जाएगा यहाँ पे 30 डिग्री सेल्सियस। अगर ये यहाँ पर inversion ट्रैप ना होता तो Temperature घट के आपका 10 डिग्री सेल्सियस आ जाता। तो देख लो कब है आपके डायूर्नल रेंज ऑफ Temperature ज़्यादा। खुद विजिबली देख सकते हो कि जब आपका यहाँ पे inversion नहीं होगा तब आपके डायूर्नल रेंज ऑफ Temperature बहुत ज़्यादा है, लेकिन जब आपका Temperature inversion होगा तो सेम रेंज आपकी थोड़ी सी कम हो जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं, आइडियल कंडीशन क्या रहनी चाहिए Temperature inversion के लिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट है लॉन्ग नाइट। ठीक है, पहले तो रातें बहुत लंबी होनी चाहिए। और अब रातें लंबी होने के पीछे क्या आपका रीजनिंग है, इसके पीछे सिंपल एक कारण है कि जितना ज़्यादा लॉन्ग नाइट होगी उतना ज़्यादा टाइम मिलेगा अर्थ की सरफेस को कि वो टेरिटोरियल रेडिएशन को बाहर निकाल दे। क्लियर? जो टेरिटोरियल रेडिएशन बाहर एमिट होना था उसको रिलीज करने में उसको ज़्यादा आसानी रहेगी। क्लियर? अब इसमें देखते हैं और क्या होना चाहिए, क्लियर स्काई होना चाहिए।
ठीक है, क्लियर स्काई होने का मतलब देखो जो एस्केप ऑफ रेडिएशन होगा वो अनऑब्स्ट्रक्टेड होगा, यानी कि बिना किसी ऑब्स्ट्रक्शन के आपका रेडिएशन अर्थ से बाहर निकल जाएगा। क्लियर, इतना ध्यान रखना है। तो पहली condition long night, second clear sky, third calm and stable air, यानी कि वहाँ पर ज़्यादा आपकी वेदर एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जो हवाएँ हैं वो बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होनी चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा तेज़ होंगी तो वहाँ पर Temperature inversion नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? वो क्या करेगी, कोल्ड और हॉट एयर को मिक्सअप कर देगी। क्लियर? तो अगर काम और स्टेबल एयर होगी तभी तो वहाँ पे no vertical mixing of air. Clear? अब देख लेते हैं किस तरीके से। यहाँ पर देखो, यहाँ पर जब आप देख पा रहे होंगे ये हॉट एयर है, ये ऊपर कोल्ड है, नीचे कोल्ड है, तो यहाँ पर आपका पूरा का पूरा यहीं घूम जा रहा है। तो इतना आपको ध्यान रखना है। और लॉन्ग नाइट होगी तो एक्स्ट्रा टेरिटोरियल रेडिएशन को निकलने में ज़्यादा टाइम चाहिए होगा। तो यहाँ देखो, पहला तो वो समझे, सेकंड पॉइंट को क्लियर स्काई क्यों चाहिए। देखो क्लियर स्काई होगा तभी तो यहाँ पे ये जो रेडिएशन एमिट होके आपका कितना बचेगा, आपका 25 डिग्री सेल्सियस बचेगा। लेकिन अगर यहाँ पर रेडिएशन एमिट नहीं होगा या फिर क्लाउड्स होंगे तो देखो जैसे जैसे जितना ज़्यादा क्लाउड्स होंगे उतना ज़्यादा आपका नाइट का Temperature बढ़ता जा रहा है। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, जिस दिन आपकी क्लाउडी नाइट्स होंगी, ठीक है, क्लाउडी नाइट्स होंगी, उस दिन आपका नाइट Temperature वो होगा हमेशा क्या, नाइट Temperature हमारा हमेशा ज़्यादा होगा। बस इतना ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो क्लियर स्काई होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट इसमें देख लेते हैं और क्या इंपॉर्टेंट है। और इसमें देखना इंपॉर्टेंट है कि टाइप्स ऑफ inversion कितने तरीके के हमारे पास हैं। Inversion तो हो रहे हैं, लेकिन कितने तरीके के inversion हो पा रहे हैं या होने पॉसिबल हैं। हालाँकि नॉर्मली आप पढ़ोगे तो चार टाइप के होते हैं, बट एक और टाइप आपका भी फ्रीक्वेंटली देखने को मिल रहा है, उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो हमने आपको पाँच टाइप के inversion बताए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला देख लेते हैं। सबसे पहला inversion होगा आपका कहाँ पर, हिली एरिया में। अब हिली एरिया की बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं, बट फिर भी देख लो, सॉरी, हिली एरिया में क्या होता है, हिली एरिया में जो आपका लोअर लेयर ऑफ एयर होती है उसका Temperature डिक्रीज हो जाता है विद एलिवेशन, ठीक है। अब यहाँ पर होगा कैसे, फॉर एग्जांपल ये समझो ये स्लोप है, ठीक है, जो मैं आपको बता चुका था। तो ये जो ये वाला पार्ट है ये क्या हो गया आपका, ये हो गई आपकी वैली, ठीक है। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो वैली वाला एरिया है यहाँ पर होगा क्या आपका कोल्ड एयर, और फिर ये जो स्लोप वाला एरिया है यहाँ पर होगी आपकी क्या, हॉट एयर, और फिर ये जो सबसे ऊपर वाला है हाई अल्टीट्यूड वाला एयर एरिया है वहाँ पे अगेन होगी आपकी क्या, कोल्ड एयर। ठीक है, तो इतना सा समझना है आपको। अब इसको देख लेते हैं किस तरीके से। ये देखो रात के समय होगा नीचे वाली एयर क्यों कोल्ड होगी, क्योंकि जैसे ही टेरिटोरियल रेडिएशन ऊपर निकल जाएगा, ठीक है, जो ठंडी हवा होती है यहाँ की जो रेडिएशन होगा वो ऊपर जाएगा, जो ठंडी हवा होगी वो उसका प्लेस नीचे पे आके ले लेगी। ठीक है, तो इस तरीके से कुछ आपका डायग्राम बनेगा, यानी कि जैसे ही यहाँ की हॉट एयर ऊपर जाएगी कैटाबैटिक एयर फ्लो होगा और नीचे पे क्या आ जाएगी आपकी कोल्ड एयर आ जाएगी। ठीक है, अब ये जो है, ये जो टेरिटोरियल रेडिएशन ऊपर उड़ा है हमारा, अभी हमने ऊपर एमिट किया है, ये पूरी तरीके से बाहर नहीं निकल पाएगा। क्यों नहीं निकल पाएगा? क्योंकि ऊपर पे कोल्ड एयर है और ये इन दोनों के बीच में ऐसे ब्लॉक हो जाएगा। बस इतना ध्यान रखना है। अब क्योंकि ये टेरिटोरियल रेडिएशन बाहर नहीं निकल पा रहा है तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, कोल्ड हॉट कोल्ड। तो ये हो गया ना आपका Temperature inversion. तो यहाँ पर देख लेते हैं और तो सरफेस क्या करेगा, वो रेडिएट कर देगा हमारी heat back to the space rapidly, cools down faster, as a result the lower cold layer get condense and become heavy. एक बार देख लेते हैं किस तरीके से, इस तरीके से। तो यहाँ की हीट तो बाहर निकल जाएगी, ठीक है, और यहाँ से इन कंपैरिजन टू जो कोल्ड एयर होगी वो आपका इसका प्लेस ले लेगी यहाँ पर, तो ये पूरा एरिया आपका कोल्ड एयर से भर जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें और क्या है। The sloping surface underneath make them move towards the bottom whereas cold layer settle down at the zone of low temperature while the upper layer are relatively warmer. तो यहाँ देख लो, ये कोल्ड एयर तो चार डिग्री की और ये देखो आठ दस और फिर ऊपर से चार, ठीक है। तो इस तरीके से ये पैक हो जाएगा इन दोनों के बीच में। लास्ट चीज जो हमें पढ़नी है इसमें, that is the vertical temperature get inverted during the temperature inversion. तो जो vertical temperature होना चाहिए था किस तरीके का, सबसे नीचे हॉट, ऊपर कोल्ड और उससे ऊपर कोल्डेस्ट, वो क्या होता है, रिवर्स हो जाता है। और यहाँ पर क्या होगा, सबसे नीचे कोल्ड, फिर हॉट और फिर ऊपर कोल्ड। अब ये जो है ये मेनली आपका कहाँ पे मिलता है, मिडल एंड हायर लैटिट्यूड्स वाले एरिया में। और मिडल और हायर लैटिट्यूड्स वाले एरिया के साथ साथ ये आपको माउंटेन्स और डीप वैली वाले एरिया में भी मिल जाएगा। तो इतना आपको ध्यान रखना है regarding the temperature inversion in hilly area. तो यहाँ पर देख लो, आपको एक बार और देखना है तो इस तरीके से दिन के समय क्या होगा, जो वार्म एयर होगी वो ऊपर उठेगी और कोल्ड एयर उसकी जगह ले लेगी, ठीक है। नाइट टाइम में क्या होगा, ये जो यहाँ की जगह होगी जो वार्म हो चुकी थी, अब वो क्या होगी, वो वार्म एयर बाहर आएगी ठीक है, और जो ये सबसीडिंगली यानी कि स्लोप्स की जो कोल्ड एयर है वो नीचे की तरफ चली जाएगी और ये वार्म एयर यहीं पर ट्रैप होके रह जाएगी, फिर ना ये नीचे आ पाएगी ना ये ऊपर जा पाएगी। बस इतना ध्यान रखना है आपको, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं हम अगले टाइप का inversion पढ़ लेते हैं, that is your ground inversion. Normal ground level पे inversion कैसे होता है, ये देखो inversion ये जो डेवलप हो रहा है it developed due to contact with colder surface, ठीक है। तो जब आपकी हवा कोल्ड सरफेस पे लगेगी वो क्या करती है, अपना Temperature लूज कर देती है और वो भी अपना कंडेंस होना स्टार्ट कर देती है, यानी कि वो भी ठंडी होनी स्टार्ट हो जाती है। अब सेम ये प्रोसेस हमने पहले भी पढ़ी है, जहाँ पर कि आपका क्या होता है, कंडेंसेशन हो जाता है, ठीक है। ड्यू पॉइंट याद होगा आपको, जैसे ही कोल्डर सरफेस आपका मिलता है हवा को, वो उसके आसपास कंडेंस हो जाती है। तो इतना ध्यान रखना है। इसके लिए भी आपकी सेम कंडीशन है, long winter night, cloudless, calm skies. Next, dry air होनी चाहिए, ह्यूमिडिटी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए आपकी, low relative humidity. I hope relative humidity का मतलब आपको पता होगा, और इसी के साथ साथ आपको एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी का डिफरेंस भी पता होगा। अगर आपको इन दोनों का पता है डिफरेंस तो वेल एंड गुड, नहीं पता है तो प्रीवियस वीडियो एक बार जाके ज़रूर देख लेना और कमेंट ज़रूर करके बताना अगर आपको ये चीज़ें समझ आ रही है कि नहीं आ रही है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें लास्ट जो मेन चीज़ होती है दैट इज काम एटमॉस्फेयर और स्लो मूवमेंट ऑफ एयर, ठीक है। तो स्लो मूवमेंट होना चाहिए एयर का, जिससे कि इंटरमिक्सिंग ना हो पाए। अगर इंटरमिक्सिंग हो गई तो फिर Temperature inversion नहीं हो पाएगा। और इस तरह का Temperature inversion आपको ज़्यादातर कहाँ मिलेगा, हायर लैटिट्यूड्स में देखने को मिल जाएगा। और मेनली देखो ये होता किस समय है, ये होगा रात के समय, ठीक है। रात के समय क्यों होगा अभी बता देता हूँ मैं। देखो वो तो स्लोप्स की बात थी, यहाँ पे ग्राउंड की बात है। अब देखो रात के समय होगा क्यों वो समझ लो। दिन के समय आपका, अगर मैं यहाँ पे सूरज देवता की बात करूँ, दिन के समय ये क्या करेगा, हमारा लैंड सरफेस इंसोलेशन को अब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, इंसोलेशन को अब्जॉर्ब करेगा। तो ये आपको समझ आ गया। अब देखो नाइट टाइम में क्या होगा, यहाँ पे अगर मैं नाइट की बात करूँ, अब नाइट टाइम में जो इंसोलेशन अब्जॉर्ब होगी इसको क्या करेगा, वो रिलीज करेगा, ठीक है, रिलीज रेडिएशन, क्लियर। तो अभी ये रेडिएशन को रिलीज करेगा। अब यहाँ पर देखो क्ला-, क्लाउड्स वगैरह कुछ नहीं होंगे, तो यहाँ की जो जितनी भी हवा है वो ऊपर की तरफ चली जाएगी। और इसके कंपैरिजन में यहाँ पर कौन सी हवा आ जाएगी, यहाँ पर आ जाएगी कोल्ड एयर।
ये जो हॉट एयर है वो निकल जाएगी आपकी, ठीक है। हॉट एयर ऊपर जाएगी और ये जाके हो जाएगी ट्रैप बिटवीन कोल्ड एयर, यानी कि बिटवीन टू कोल्ड एयर के बीच में। तो ये जो हॉट एयर होगी ये इस तरीके से यहाँ पे डिसिपेट हो जाएगी और यहाँ पर आपका ये हॉट एयर की लेयर बन जाएगी और इसके ऊपर आपका कोल्ड एयर तो होगा। अब देखो रात के समय तो ये बन गया, पर जैसे ही अगले दिन सूरज देवता निकलेंगे वो क्या करेंगे, वो जो कोल्ड एयर है इस पे इंसोलेशन आएगा और ये कोल्ड एयर अगेन क्या हो जाएगी आपकी, हॉट एयर बन जाएगी, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखना है कि जो आपका ग्राउंड inversion है इसके बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि it happen only in night, ठीक है। ये सिर्फ नाइट के समय होगा और नाइट भी कैसी, तीन चीज़ें, लॉन्ग नाइट ऑलरेडी बता चुका हूँ, टेरिटोरियल रेडिएशन को निकलने के लिए ज़्यादा टाइम मिलेगा, सेकंड क्लाउडलेस स्काई, ये भी हम पढ़ चुके हैं। क्लाउडलेस स्काई क्यों, क्योंकि अगर क्लाउड्स होंगे तो वो आपके एक्स्ट्रा टेरिटोरियल रेडिएशन को बाहर निकलने नहीं देंगे। और लास्ट एंड इंपॉर्टेंट चीज़, काम एंड स्टेबल एनवायरनमेंट, ठीक है, काम और स्टेबल एनवायरनमेंट आपका होना चाहिए। तो ये आपको ध्यान रखते हुए चलना है। तो यहाँ पर भी सेम आप डायग्राम देख सकते हो जिसमें कि हमने बात करी थी। देखो यहाँ से हीट अब्जॉर्ब होगी, ये जैसे ही आपका ऊपर की तरफ पे आ जाएगी, यहाँ पर आके ये देखो फैल जाएगी इस तरीके से, तो ये हो गई हॉट। यहाँ पर फिर अगेन साइड से आपकी कोल्ड एयर आ जाएगी और यहाँ ऊपर पे कोल्ड एयर तो ऑलरेडी है ही, ठीक है। तो calm wind and the inversion result in poor air quality. अब देखो काम विंड होगी तो हमारे जो पॉल्यूटेंट्स है, फॉर एग्जांपल आपका डस्ट पार्टिकल, स्मोक, ये सब बाहर नहीं निकल पाएंगे, क्लियर। तो इन सब की वजह से आपका, अच्छा कभी अगर आपसे पूछ लिया जाए कि क्या TEMPERATURE INVERSION होने की वजह से पॉल्यूशन पे कुछ इफेक्ट आता है, तो यस बिल्कुल, हमारे पॉल्यूटेंट्स पे डायरेक्ट इफेक्ट है आपका, किस चीज़ का, inversion का, क्लियर। तो ये आपको ध्यान रखना है, आगे इफेक्ट में हम अभी पढ़ेंगे, तो इसको ध्यान रख लो। तो ये है TEMPERATURE INVERSION ये वाला, और यहाँ पे हमारा क्या है, नॉर्मल कंडीशंस, ठीक है। तो इतना ध्यान रखना है, ये cold air, warm air and cooler air, तो इतना आपको ध्यान रखते हुए चलना है। नेक्स्ट अगर इसमें बात करें हम आगे और किस चीज़ के, अगला जो टाइप है हमारा दैट इज सब्सिडेंस inversion. अब देखो ये क्या होता है, देखो अभी हमने बात करी ग्राउंड से ऊपर उठती हुई एयर की, अब हम बात करेंगे अपर सरफेस से नीचे आती हुई एयर, यानी कि पहले कंडीशन में हमने बात करी थी इस तरह की एयर की।
जब आपकी एयर क्या हो रही है, ग्राउंड लेवल से ऊपर की तरफ को जा रही है, ठीक है, तो यहाँ पे लो प्रेशर होगा, ठीक है। अब हम सेकंड जो कंडीशन हम ले रहे हैं इसमें हम बात करेंगे अपर एटमॉस्फेयर से नीचे की तरफ आती हुई एयर की, ठीक है। अपर एटमॉस्फेयर से नीचे की तरफ आती हुई एयर भी inversion बनाती है। अब देखते हैं कैसे। This kind of inversion develop when the layer of air descends, ठीक है, ऑलरेडी देख चुके हैं हम। अब इसमें होगा क्या, the layer is compressed and heated by resulting increase in atmospheric pressure and as result the lapse rate of temperature reduced. Clear है, तो बहुत बेसिक चीज़ है, हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अब देखो यहाँ से है समझने वाला पॉइंट। अब जैसे जैसे आपका एयर मास सिंक करेगा तो आपके जो एयर होगी at high altitude become warmer than the lower altitude. Clear. अब होगा कैसे, ये देखो ऊपर से नीचे जब एयर आ रही होगी इस तरीके से, ठीक है, ऊपर से नीचे की तरफ जब आ रही होगी तो यहाँ पर क्या हो रहा होगा, वो हीट अब्जॉर्ब करती जा रही होगी धीरे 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 धीरे, ठीक है। तो ये जो यहाँ वाली एयर होगी, ये अपर लेयर, ये हो जाएगी क्या आपकी हॉट। एक बार बना के दिखा देता हूँ आपको। तो ये है आपकी अर्थ सरफेस, यहाँ से आपकी, यहाँ की बात कर रहा हूँ मैं अभी, बिल्कुल ग्राउंड लेवल की बात नहीं कर रहे हैं हम, ठीक है। ऊपर से नीचे आ रही होगी तो यहाँ की जो एयर होगी, ये जो पैस्कल होगा एयर का, ये हो जाएगा क्या आपका हॉट एयर, ठीक है। और नीचे क्या हो जाएगी in comparison to that cold air. अब देख लेते हैं कैसे। The mainly, this is mainly common in northern continent in winter and over subtropical area. This region is generally having subsidized air because they are located under large high pressure area. ठीक है, तो यहाँ पे सब्सिडाइजिंग एयर क्यों आ रही है, क्योंकि हाई प्रेशर एरिया में हम, और हम ऑलरेडी पढ़ चुके थे कि लो प्रेशर एरिया में आपका इस तरीके से हवाएँ ऊपर उठती है और यहाँ पर हो गया लो प्रेशर, और हाई प्रेशर एरिया में इस तरीके से हवाएँ नीचे आती है। तो इतना आपको अच्छे से ध्यान रखते हुए चलना है। तो ये देख लो, descending air is compressed and warm adiabatically. तो जब ये ऊपर से नीचे हवा आ रही होगी ये एडियाबैटिकली कंप्रेस होगी। अब समझो जैसे ये कंप्रेस होगी इसके ऊपर क्या पड़ रहा है, प्रेशर पड़ रहा है। अभी हम बात कर चुके थे यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर जैसे ही इसके ऊपर इंक्रीज होगा, ऑलरेडी हम किस में पढ़ चुके हैं, गैस लॉ में क्या पढ़ा है हमने, pressure is directly proportional to temperature. Pressure बढ़ा तो इसका Temperature ऑलरेडी बढ़ गया। क्लियर। तो ये जो हॉट लेयर है यहाँ इसके बीच की, ये इसका Temperature इंक्रीज होगा, ऊपर भी कोल्ड नीचे भी कोल्ड।
तो इतना ध्यान रखना आप। और ये मेनली हो रहा कौन से सीजन में? ये हो रहा है आपका विंटर सीजन। गलती से भी एग्जाम में गलत टिक मत कर देना, अगर वहां पर पूछ लिया गया कि समर सीजन में तो गलत मत कर देना, ठीक है। समर सीजन में नहीं होगा ये। क्यों समर सीजन में क्यों नहीं होगा, जरा लॉजिक लगाओ और कमेंट करके बताओ मुझे फटाफट, क्यों नहीं होगा समर सीजन में। इतनी geography पढ़ चुके हैं हम अब तक, तो अब तक तो इतना समझ आ गया होगा कि ये समर सीजन में क्यों नहीं हो रहा है, ठीक है। तो बता देना जरा मेरे को कमेंट करके क्यों नहीं हो रहा है। नेक्स्ट टाइप होता है हमारा क्या, frontal inversion. अब fronts क्या होते हैं पहले उनको समझ लेते हैं। देखो जब दो तरह की एयर मासेस, फॉर एग्जांपल मान के चलो ये एक एयर पार्सल है कोल्ड एयर का, ये मूव कर रहा है, और ये एयर पार्सल है आपका किसका, हॉट एयर का, ठीक है। जब ये दोनों आपस में आके टकराते हैं तो ये क्या बनाते हैं, fronts बनाते हैं। वॉर के टाइम हम पढ़ते थे ना अफ्रीकन फ्रंट वगैरह या फिर आपका यूरोपियन फ्रंट, तो ये क्या बनाते हैं, फ्रंट बनाते हैं। ये दोनों एक दूसरे से आके टकराती हैं और फिर ये एक दूसरे में इंटरमिक्स होना स्टार्ट करती हैं। तो यहाँ पर भी आपका क्या बन जाता है, inversion हो जाता है। और इस टाइप के inversion को हम क्या बोलते हैं, एडवेक्शनल टाइप ऑफ inversion भी बोला जाता है। अब देख लेते हैं किस तरीके से यहाँ पर होता है। तो सबसे पहले this type of inversion occur when the formation of front, जहाँ पर कोल्ड एंड वार्म एयर मिलती हैं। नेक्स्ट, अब देखो होगा क्या, हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि कोल्ड एयर हमेशा क्या होगी, नीचे की तरफ को आएगी और वार्म एयर हमेशा ऊपर की तरफ को जाएगी। इतना तो पता होगा आपको, ठीक है। कोल्ड एयर नीचे और हॉट एयर ऊपर। अब यहाँ पर समझो, मान के चलो ये कोल्ड का फ्रंट है, ये वार्म का फ्रंट है, ठीक है, इतना ध्यान रखते हुए चलना। अब जैसे ये वार्म एयर आएगी इसके इधर की तरफ को और ये इधर की तरफ को, ये वार्म एयर इसके ऊपर इस तरीके से राइज अप कर जाएगी, ठीक है, और ये वाली एयर कोल्ड एयर ये नीचे की तरफ को आ जाएगी। चलो एक बार दोबारा देख लेते हैं। ये है कोल्ड एयर और यहाँ पर आ गई आपकी क्या, वार्म एयर। ये मैं स्टार्टिंग कंडीशन बता रहा हूँ आप लोगों को। अब देखो वार्म एयर क्या होगी, धीरे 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 ऊपर जाएगी और ये कोल्ड एयर इसको नीचे से इस तरीके से रोटेट करना स्टार्ट करेगी। अगर इसका दूसरा व्यू दिखाऊं तो मैं बता देता हूं आपको, वार्म एयर ऐसे ऊपर उठेगी और कोल्ड एयर इसको इस तरीके से घेरेगी। तो ये तो जा रही है आपकी वाई एक्सिस में और ये ट्रैवल कर रही है एक्स एक्सिस में। अगर इतना लॉजिक लगा पाए तो समझ आ जाएगा कि आपकी वार्म एयर ऊपर की तरफ को उठ रही है और एक्स एक्सिस उसको लिटरली चारों तरफ से कवर कर रही है। अब देखो एक कंडीशन ऐसी आ जाएगी यहाँ पर जिस समय आपका ये चीज़ यहाँ से हट जाएगी, और अभी बताता हूँ यहाँ पर क्या हो जाएगा, ठीक है। तो कोल्ड एयर इस तरीके से इसको ट्रैप कर रही थी। अब यहाँ पर देखो यहाँ पर भी कोल्ड आ जाएगा क्योंकि दोनों तरफ घूम गई। अभी समझते रहो, है, कंफ्यूज नहीं होना। और वार्म एयर क्या हो जाएगी, यहाँ ऊपर पे आ जाएगी, ठीक है। तो ये कोल्ड एयर चारों तरफ कोल्ड एयर हो जाएगी और वार्म एयर सिर्फ ऊपर पे हो जाएगी। तो लैंड सरफेस पे देखें तो इस पूरे एरिया में यहाँ पर कोल्ड हो जाएगा और यहाँ पर ऊपर पे वार्म एयर, सॉरी वार्म लिखना था यहाँ, वार्म एयर हो जाएगी, ठीक है। और फिर सबसे ऊपर तो आपको पता ही है, जैसे जैसे आप ऊपर जाते रहोगे बिकॉज ऑफ लैप्स रेट आपको यहाँ पर कोल्ड एयर मिलेगी ही मिलेगी। तो बन गया हमारा inversion की कंडीशन पूरी हो गई। यहाँ पर देखो बन गया सैंडविच कि नहीं बना, बन गया ना। चलो बस इतना ध्यान रखना है हमें। अगर ये सैंडविच आप लोग भी बना पाए तो एग्जाम में बहुत बल्ले बल्ले और अच्छे से क्वेश्चन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं, the inversion take place in a slope whereas, देखो अभी मैंने बताया कि ये जो inversion है ये स्लोप में हो रहा है, बाकी जगहों पे inversion हॉरिजॉन्टली हो रहा था, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि इस तरीके का स्लोप बनाना तो यहाँ पे स्लोप में हो रहा है। अब देखो इस जगह पे क्या है, वार्म एयर भी है, कोल्ड एयर भी है। वार्म एयर सीधे से ऊपर उठ रही है और हम पहले ही पढ़ चुके हैं क्या कि जब जब वार्म एयर ऊपर उठेगी तब तब आपका क्या होगा, क्लाउड फॉर्मेशन होगा, ठीक है। हालांकि पिछले जितने भी inversion पढ़े हमने उसमें क्या पढ़ा है कि वहाँ पे कनेक्टिव क्लाउड्स नहीं बन रहे और वो रेनफॉल नहीं करेंगे। अब वहाँ पर एक रीज़न ये भी था क्योंकि वहाँ पर क्या थी, लेस ह्यूमिडिटी थी। पिछले वालों की बात कर रहा हूँ, इस वाले की नहीं, ठीक है। तो पिछले जितने भी एग्जाम्पल पढ़े हमने, whether it is ground inversion या फिर आपका और कौन सा inversion पढ़ा, हिली एरिया में inversion, अपर एयर वाला inversion, उन सब में लेस ह्यूमिडिटी थी, इसलिए वहाँ पर कोई भी आपका क्या नहीं हुआ, प्रेसिपिटेशन नहीं हुआ। बट क्योंकि यहाँ पर क्या है, हाई ह्यूमिडिटी है और क्लाउड फॉर्मेशन होगा, high humidity plus cloud formation lead to precipitation, तो यहाँ पर आपका प्रेसिपिटेशन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, मोस्टली अनस्टेबल होते हैं और जैसे ही वेदर आपका चेंज होगा वैसे ही डिसअपियर हो जाएंगे। मान के चलो एकदम से सनलाइट आ गई आपकी उस, उस पॉइंट पे, तो वो क्या होगी, वो जो कोल्ड एयर होगी वो भी वार्म एयर बन जाएगी और फिर वो जो Temperature inversion है वो चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से देख लो आप, आपका frontal inversion कैसे दिखता है। तो ये फ्रंट है, ये वार्म एयर है, ये वार्म एयर ऊपर की तरफ चढ़ेगी, ये कोल्ड एयर है, ये इसको पूरा ऐसे रैप अप कर लेगी धीरे धीरे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको।
Next and last type of आपका temperature inversion is marine inversion. Mostly आपको चार ही बताए जाएंगे, बट आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर एक और तरीके का inversion भी होता है, कभी-कभी एग्जाम में पूछ लेते हैं वो। तो ये कब अकर होगा? जब आपकी cool moist air that originate over ocean, ठीक है, कूल और मॉइस्ट एयर जो कि ओशन के ऊपर होगी वो कहाँ पर आने लग जाए। फॉर एग्जाम्पल मैं बना के दिखा देता हूँ, ये मान के चलो लैंड एरिया है और यहाँ पर ये वाटर है। अब देखो इस वाले एरिया में आपका इंसुलेशन होगा भी, फिर भी यहाँ की जो एयर होगी वो क्या होगी, कूल एयर होगी। और यहाँ पे because of high specific heat, sorry low specific heat, यहाँ पर ये हॉट एयर हो जाएगी। ये हॉट एयर जैसी होगी ये ऊपर उड़ जाएगी और यहाँ पर वैकेंसी क्रिएट हो जाएगी। इस वैकेंसी को भरने के लिए आपकी क्या कोल्ड एयर इधर की तरफ आएगी, ठीक है। अब ये जो इधर की तरफ आ रही है it is because of prevailing winds, जो मैंने हवाओं का सिस्टम आपको बताऊंगा आगे जाके, तो ध्यान रखना आगे जाके हम पढ़ेंगे क्या, परमानेंट विंड्स, जिसमें हम ईस्टर्ली की बात करेंगे, वेस्टर्ली की बात करेंगे, फिर लोकल विंड्स भी पढ़ेंगे, सीजनल विंड्स जहाँ पे हम मानसून देखेंगे, लोकल विंड्स में हम लू देखेंगे, ठीक है। तो ये हमको ध्यान रखना है। तो जैसे ही यहाँ पर ये Temperature को, यानी कि जैसे ही यहाँ पे हॉट एयर हटेगी, कूल एयर आएगी, तो ये जो the cool temperature of this air make it denser so it readily flows underneath warmer air, ठीक है। अब ये जो हॉट एयर है ये उड़ के क्या हो जाएगी, इस तरीके से ऊपर आएगी और यहाँ पर फैल जाएगी, जो हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं। और यहाँ पर बना देगी क्या, हॉट एयर की एक लेयर, और नीचे पे देखो कूल एयर आई गई, कोल्ड एयर, और ऊपर पे भी कोल्ड एयर ऑटोमेटिकली होगी। किसी को कंफ्यूजन तो नहीं है ये कोल्ड एयर यहाँ पे मैं बार बार ऑटोमेटिकली कहाँ से ले आ रहा हूँ? अगर यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं है तो बहुत बढ़िया, और कंफ्यूजन है तो एक बार पिछली वीडियो जाके देख लेना। कौन सी वाली देखनी है आपको, लैप्स रेट वाली, जिसमें मैंने लैप्स रेट पढ़ाया है, कंडेंसेशन, इवापोरेशन वगैरह के बारे में आपको अच्छे से बताया है। तो चलो इसमें नेक्स्ट देख लेते हैं। ये ज़्यादातर अकर होगा आपका क्या, लार्ज वाटर बॉडीज़ में, for example rivers, lakes, coastal area वगैरह में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। और जब भी आपकी जो एयर है वो इस लार्ज वाटर बॉडी से पास होगी, वो क्या करेगी, it is cooled by heat getting conducted from the air to the water. Clear? तो ये आपको ध्यान रखना है। The cool air is then blown inland under the warmer air that is over land, thus creating an inversion. तो वही ये बता रहा है कि जो कूल लेयर है वो क्या होगी, वार्म एयर के नीचे आ जाएगी, और फिर आपका सैंडविच कैसा बन जाएगा, नीचे कोल्ड, बीच में वार्म और सबसे ऊपर अगेन कोल्ड लेयर, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखते हुए चलना है। तो इस तरीके से देख पा रहे होंगे, यहाँ पर हो गई कूल, फिर ये वार्म, और यहाँ पे ऊपर पे कोल्ड तो होगा ही। अब वो कहाँ पे होगा वो हमें देखने की ज़रूरत नहीं है, पर कोल्ड होगा ही होगा, ठीक है। और लास्ट चीज़ जो हमें आज के लेक्चर में पढ़नी है that is effect of temperature inversion. तो अब देखते हैं कि इफेक्ट क्या होगा। देखो अगर हम हिली एरिया की बात करें तो हिली एरिया में हमने अभी देखा किस तरीके का होता है, यहाँ पर आपका कोल्ड होता है और सबसे ऊपर भी आपका कोल्ड होता है और सिर्फ बीच के एरिया में वार्म होती है बिकॉज ऑफ इंसोलेशन। अगर इसको याद रख पा रहे होंगे ना, एक मैंने आपको बताया था कि इस, अ, अर्थ के हीट बजट में एक तो स्लोप का भी बड़ा फर्क पड़ता है, तो वो देखो यहाँ भी फर्क पड़ रहा है। तो जो जो प्लांटेशन आपका इस एरिया में होगा, ठीक है, यानी कि इस स्लोप में होगा, वो सब तो आपका क्या होगा, नॉर्मल होगा। लेकिन जो जो प्लांटेशन आपका यहाँ पर होगा, ठीक है, वो सब क्या हो जाएंगे, फ्रोज हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि high temperature, oh sorry very low temperature है इन पॉइंट्स पे, तो ये ध्यान रखना है आपको। ड्यू टू inversion एक और चीज़ होगी, जो एयर पॉल्यूटेंट्स हैं वो आपके एस्केप नहीं कर जाएंगे, तो एस्केप नहीं कर पाएंगे तो वो क्या होंगे आपके, डिस्पर्स हो जाएंगे इन द वैली बॉटम, जिसकी वजह से पॉल्यूशन आपका इंक्रीज हो जाएगा। तभी आप देखोगे जो दिल्ली में पॉल्यूशन है वो सर्दियों में ज़्यादा होता है इन कंपैरिजन टू गर्मियों में, ठीक है, क्योंकि वो बाहर नहीं निकल पाता। नेक्स्ट इसमें जो है that is formation of fog. अब देखो फॉग हो जाएगी तो उसकी वजह से दो चीज़ होंगी, एक तो विजिबिलिटी खत्म हो जाएगी, सेकंड वेजिटेशन पे बहुत फ़र्क पड़ेगा। अब वेजिटेशन पे कैसे फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि देखो जितना ज़्यादा ठंडा रहेगा वो क्या करेगा, फॉर एग्जांपल ऐसा वेजिटेशन है जिसको हार्वेस्टिंग के समय थोड़ा सा हाई Temperature चाहिए, तो अगर उस समय वहाँ Temperature inversion हो जाए तो वो क्या करेगा, उस वेजिटेशन को भी खराब कर देगा। और Temperature inversion होगा तो वहाँ पे लेस रेनफॉल होगी, ऑलरेडी बता चुका हूँ। सिर्फ एक कंडीशन में आपकी रेनफॉल हो सकती है, that is in frontal inversion. जब आपका frontal inversion होगा सिर्फ उस कंडीशन में आपका क्या होगा, रेनफॉल होगी, वरना अदरवाइज आपकी रेनफॉल नहीं होगी, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज के टॉपिक को हम यहीं समाप्त करते हैं, तो अलविदा लेते हैं हम आज आपसे, और अगली बार मिलेंगे अगले ही ऐसे ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप आई होप आप फिट रहें, बहुत ही खुश रहें और अच्छे से तैयारी करते रहें। देखो जितना अच्छे से तैयारी करोगे एग्ज़ाम में उतना अच्छे से स्कोर कर पाओगे। तो जब तक आपका अच्छा स्कोर नहीं आता हम तो देखो तब तक मेहनत करते ही रहेंगे आपके साथ। बस आपको भी क्या करना है, थोड़ी सी मेहनत आपको करनी है। आपको नीचे दिए गए हमारे जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, अगर आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए हो लेक्चर्स के रिगार्डिंग या कोई आपको क्वेरी हो, डायरेक्टली हमसे रीच आउट करना हो, तो आप नीचे दिए गए किसी भी सोशल मीडिया हैंडल से हमसे जुड़ सकते हैं। अदरवाइज़ आप हमारे यूट्यूब वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कर सकते हैं।
जितना आप कमेंट करोगे, जितना शेयर करोगे, उतना एल्गोरिदम को लगेगा कि ये वीडियो अच्छी है, उतना ज़्यादा शेयर होगी और हम लोग भी मोटिवेट होंगे और ज़्यादा आप लोगों के लिए अच्छा कंटेंट लाने के लिए। और मैंने कुछ बच्चों के कमेंट देखे थे जो ये बोल रहे थे कि इस वीडियो को या इस वीडियो सीरीज़ को कंटिन्यूसली चलाएं। यस, ये वीडियो सीरीज़ कंटिन्यूसली चलेगी, आप टेंशन मत लीजिए। geography आपकी पूरी कराएंगे और साथ-साथ हम और भी सब्जेक्ट लेके आएंगे, अभी उन पे भी वर्क चल रहा है। जैसे ही उनके, अ, पूरा का पूरा काम पूरा हो जाता है फिर हम उनके भी रेगुलर लेक्चर्स लाने शुरू करेंगे। तो capf के एग्ज़ाम से पहले आपके हम दो तीन सब्जेक्ट तो पूरे करा देंगे, ये हमारी गारंटी है। क्लियर? तो चलिए बच्चों, आपसे अलविदा लेते हैं आज के लिए, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।